अस्सलामुअलैकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? ठीक है, उम्मीद करता हूँ ठीक होंगे। अच्छा बेटे, आज हमने ना चैप्टर नंबर 12 के ना एक्सरसाइज के शॉर्ट करने हैं। चैप्टर नंबर 12 आपको पता है हमारा इलेक्ट्रोस्टैटिक है, ठीक है। चलें स्टार्ट करते हैं जी। क्वेश्चन नंबर 1 है जी हमारे पास, कहता है कि the potential, ठीक है, the potential is constant throughout a constant given region of space. के पूरे रीजन में स्पेस में क्या है, हमारा जो पोटेंशियल है वो कांस्टेंट है। Is the electric field zero or non zero in this region, explain. ठीक है, कि उस फील्ड में हमारी इलेक्ट्रिक फील्ड ज़ीरो होगी या नहीं होगी। तो बेटे सिंपल सी बात है, हमारा क्वेश्चन नंबर 1 है जी, बात करते हैं। उसने पूछा है कि एक जगह पर, ठीक है, कि इलेक्ट्रिक पोटेंशियल हमारा कांस्टेंट है, हमारा इलेक्ट्रिक पोटेंशियल क्या है, कांस्टेंट है। मतलब चलें लिख लेते हैं, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल कांस्टेंट है, ये सवाल है, ठीक है। तो उसने कहा वहाँ फील्ड होगी या नहीं होगी, फील्ड क्या होगी। तो बेटे आपको याद हो पोटेंशियल ग्रेडियंट, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल वाला हमने टॉपिक पढ़ा था, जिसमें इलेक्ट्रिक पोटेंशियल के जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो किसके इक्वल है, आपको याद होगा, नेगेटिव ऑफ ग्रेडियंट या rate of change of electric potential with respect to distance, ठीक है ना, हाँ, इसके इक्वल है। तो अब आप देखें बेटे, ये जो डेल्टा we है ये क्या है, चेंज इन पोटेंशियल है। तो जब चेंज इन पोटेंशियल बेटे ज़ीरो होगा, इसका मतलब है कांस्टेंट है ना, कांस्टेंट का यही मतलब है ना कि चेंज क्या आ रहा है, ज़ीरो, कोई चेंज नहीं आ रहा। It means कि हमारी इलेक्ट्रिक फील्ड उस रीजन में क्या होगी, ज़ीरो होगी। बेटे बात समझ आई, जिस रीजन में हमारा क्या नाम है उसका पोटेंशियल ही ज़ीरो है, यानी कि कांस्टेंट है, तो चेंज नहीं आ रहा उसमें। It means the electric field will be zero in that region of space. Got it. चले बात करते हैं सेकंड क्वेश्चन की, जिसमें कहता है कि suppose you follow an electric field line, कि आप एक इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन को क्या कर रहे हो, फॉलो कर रहे हो, due to point positive charge, एक पॉजिटिव चार्ज की, ठीक है, do electric field और इलेक्ट्रिक पोटेंशियल इंक्रीज और डिक्रीज। चले बात करते हैं, सिंपल सी बात है बेटे, आपको पता है सबसे पहले आप फील्ड बनाएं कि ये एक पॉजिटिव चार्ज है। बेटे हमने पढ़ा है इस चैप्टर में कि जो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस हैं वो पॉजिटिव चार्ज से क्या होती हैं, ओरिजिनेट होती हैं, बाहर निकलती हैं, आउटवर्ड, ठीक है ना, ऑल डायरेक्शंस में टुवर्ड्स नेगेटिव। अब आप वो कह रहा है फॉलो कर रहे हो, मतलब उसके पीछे जा रहे हो, मीन फील्ड इस तरफ जा रही है तो आप इसके पीछे जा रहे हो इस तरफ। आपको ये भी पता है कि पॉजिटिव में पोटेंशियल हाई होता है, जब इससे दूर जाओगे तो पोटेंशियल क्या होगा, लो होगा। तो जैसे जैसे आप उससे दूर जाओगे तो क्या होगा, हमारा इलेक्ट्रिक पोटेंशियल डिक्रीज करेगा, ठीक है, हाँ, एज you move, ठीक है, away from field, आप फील्ड से दूर जाओगे तो इलेक्ट्रिक जो हमारी फील्ड है, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल क्या होगा, डिक्रीज करेगा। हमारा इलेक्ट्रिक पोटेंशियल, इलेक्ट्रिक फील्ड क्या करेगी, डिक्रीज करेगी। ये हमने प्रॉपर्टीज़ भी पढ़ी थी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस की, जहाँ ये करीब होंगी वहाँ स्ट्रॉन्ग होगी, जहाँ दूर होंगी वहाँ पे वीक होगी। चलें तो बेटे सिंपल सी बात है, आपको एक फार्मूले से भी बता देता हूँ, इसी फार्मूले से, coulomb's law. तो ये देखें इनवर्स आ रहा है डिस्टेंस के, जितना डिस्टेंस ज़्यादा होगा उतनी फील्ड क्या हो जाएगी, वीक हो जाएगी, ठीक है। हाँ चलें बात करते हैं सेकंड थर्ड क्वेश्चन, ये था सेकंड क्वेश्चन, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की। जी question number third we have given, कहता है how can you identify which plate of capacitor is positive charge. ठीक है, अब मिसाल ले लेते हैं, लेट से हमारे पास ये एक कैपेसिटर है, ठीक है, ये उसकी दो प्लेट्स हैं, एक पॉजिटिव प्लेट है और एक है नेगेटिव प्लेट। अब आपने पता करना है कौन सी प्लेट पॉजिटिव है। आप क्या करोगे, एक पॉजिटिव चार्ज लोगे, उसको इस फील्ड इसके दरमियान रख दोगे। We take a positive charge, we put it in between these two plates, ठीक है। अब आपको पता है पॉजिटिव की पॉजिटिव से क्या होगी, रिपल्शन के, इसको इधर से रिपेल करेगा, क्या करेगा, रिपेल करेगा, और ये नेगेटिव प्लेट इसको क्या करेगी, अट्रैक्ट करेगी, और ये किस तरफ मूव करेगा, टुवर्ड्स नेगेटिव प्लेट, जिससे हमें ये पता चल जाएगा कि कौन सी प्लेट नेगेटिव और कौन सी पॉजिटिव है। ओके बेटे, ठीक है। हाँ तो बेटे हम कह सकते हैं कि the motion of positive charge against the positive plate, ठीक है, शोज that, ठीक है, ड्यू टू रिपल्शन, हमें पता चल जाएगा वो प्लेट पॉजिटिव है जिससे वो रिपेल होकर दूर जाएगा, किसकी तरफ, नेगेटिव तरफ। ओके बेटे, ठीक है, चलते हैं हम क्वेश्चन नंबर 4 की तरफ, ठीक है। हाँ जी बच्चे, क्वेश्चन नंबर 4 है हमारे पास गिवन है, कहता है कि डिस्क्राइब करना है आपने फोर्स को on positive charge, force on a positive charge between place. एक पॉजिटिव चार्ज है, ठीक है, हमारे पास क्या है, कहता पॉजिटिव चार्ज है, आपने इसको प्लेस किया जब एक बार between two opposite charge plates, ठीक है ना, ऑपोजिट चार्ज प्लेट्स में आपने इसको बिटवीन रख दिया, और एक बार आपने क्या किया, सिमिलर चार्जेस के प्लेट्स के दरमियान रख दिया। तो अब क्या होगा इस पे, इसकी मूवमेंट को क्या होगा, ये किस तरफ मूव करेगा, इस पे कौन सी फोर्स लगेगी, ठीक है ना। तो बेटे सिंपल सी बात है, आपको पता है positive charge same plate positive charge से क्या करेगी, रिपल्शन होगी, यहाँ से ये इसको रिपेल करेगी, जैसे हमने प्रीवियस क्वेश्चन में बताया क्वेश्चन नंबर 3 में। और ये जो नेगेटिव प्लेट है ये क्या करेगी, इसको अट्रैक्ट करेगी, ये देखेंगे इस तरफ मूव करेगा, ये अट्रैक्शन होगी यहाँ पे, और ये इसकी मूवमेंट होगी जब ये करेगा between two opposite charge plate. और जब सेम प्लेट्स होंगी तो ये इसको रिपेल करेगा, ये भी इसको रिपेल करेगी प्लेट, तो ये अपनी जगह से मूव नहीं करेगा, ठीक है, क्योंकि नेट फोर्स कैंसिल ही, क्योंकि उसने सेम कहा है, सेम और ऑपोजिट, सेम और सेम प्लेट हो, चार्ज भी सेम हो, तो इस तरह वो मूव नहीं करेगा, ठीक है। हाँ, क्वेश्चन नंबर हमारे पास 5 है जी, कहता है electric field line never cross each other why. Okay, हाँ, क्या इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस एक दूसरे को कभी भी क्रॉस नहीं करती। जैसे एक ये पॉजिटिव चार्ज है, इसकी मैं यानी ये फील्ड लाइंस ड्रॉ की हैं बेटे, ठीक है, तो आप देख सकते हैं ये एक दूसरे को क्रॉस नहीं करती। इसकी क्या रीज़न है बेटे? सिंपल सी बात है, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस किसकी डायरेक्शन को शो करते हैं? इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी की, जो कि एक वेक्टर क्वांटिटी है। अब आपको पता है ना वेक्टर की एक यूनिट डायरेक्शनल होती है, ये एक डायरेक्शन, अगर ये डायरेक्शन डिफरेंट हो एक दूसरे को इंटरसेक्ट करेंगी, हर पॉइंट पे वैल्यू डिफरेंट आ जाएगी, ठीक है ना, तो जो अगेंस्ट हो जाएगा, ठीक है, किसके law of conservation of energy के हेल्ड नहीं करेगा, यहाँ पे यूनिफॉर्म नहीं आएगा यहाँ पे सारा कुछ, ठीक है। हाँ, क्योंकि हमारी फील्ड यूनिफॉर्म होती है, आपको पता है कंजर्वेटिव फील्ड है, ये हमें पता है, इसलिए यहाँ पे ऐसा नहीं हो सकता, ये नेवर क्रॉस ईच अदर, ठीक है। हाँ, तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर 5। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 6 की जी। क्वेश्चन नंबर 6 हमारे पास गिवन है जी। कहता है if a point charge release in a non uniform field, ठीक है, हाँ, electric field with field lines in the same direction pointing, it will make a rectilinear motion, ठीक हो गया। हाँ, तो बात सिंपल सी है, आपको पता है, पहले फील्ड बनाते हैं हम यहाँ पे कि ये हमारे पास एक फील्ड है। फील्ड आपको पता है पॉजिटिव से किस तरफ होती है, नेगेटिव की तरफ। अब जब आप क्या करोगे, नॉन यूनिफॉर्म मतलब यहाँ पे किसी भी रीजन में आपने यहाँ हाई पोटेंशियल है, नॉन यूनिफॉर्म का मतलब यहाँ हाई पोटेंशियल यहाँ लो है। आप इस फील्ड में एक चार्ज रखा आपने, लेट से ये, अब ये चार्ज किस तरफ मूव करेगा, ठीक है, आपको अंडरस्टूड है, हमने यहाँ भी पढ़ा है, हर जगह पढ़ा है, पिछले दो सवाल में पढ़ते आ रहे हैं, पॉजिटिव से पॉजिटिव रिपल्शन होगी और ये किस तरफ मूव करेगा, नेगेटिव की तरफ, ठीक है, खुद ही मूव करेगा, फोर्स लगेगी ना इस पर, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, ठीक है बेटे। हाँ, तो आप डायग्राम बना के इस तरह एक्सप्लेन करेंगे। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 7 की तरफ। अब उसने कहा है कि is electric field zero inside a charge balloon, rubber balloon, if balloon is spherical, assume the charge is uniformly over the surface। क्या मतलब है इसके कहने का कि ये हमारे पास एक क्वेश्चन नंबर 7 है, ठीक है बेटे, कहता है ये एक चार्ज बलून है हमारे पास, सारा चार्ज ना इसकी सरफेस पे है, सारा चार्ज कहाँ पे है बेटे, सरफेस पे। अब कहता है कि इसके इनसाइड क्या फील्ड जीरो होगी, क्या वैल्यू होगी उसकी? आपको याद होगा gauss's law की एप्लीकेशन हमने पढ़ी है, ठीक है, electric field intensity inside a hollow charge sphere, तो ये भी उसने कहा स्फीयर है। तो आपको पता है फील्ड लाइन मेजर करने के सबसे पहले हम करते हैं गोशियन सरफेस लेट करते हैं, इमेजिनरी लाइंस ड्रॉ करते हैं। अब इसके अंदर देखें बेटे, अब इसके अंदर तो कोई चार्ज नहीं है, सारा चार्ज तो सरफेस पे है। तो आप कह सकते हैं कि इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी का फार्मूला हमने पढ़ा है, ये 1 over epsilon naught times total charge enclosed in it according to Gauss's law. तो बेटे जब चार्ज ही जीरो है तो फील्ड भी जीरो हुई, तो फ्लक्स आपने पढ़ा है, ठीक है ना, electric flux E dot A, E A cos theta. अब आप फील्ड ही हमारी ज़ीरो है तो फ्लक्स भी ज़ीरो ही हुआ, ठीक है बेटे, जबकि हमारा area is not equal to zero। ये आपने वहाँ से वही सारी एप्लीकेशन आपने यहाँ क्या कर देनी है, एक्सप्लेन कर देनी है, ठीक है बेटे। हाँ, तो आप कहेंगे उसके अंदर कोई चार्ज नहीं है, इस तरह डायग्राम एक्सप्लेन कर देंगे, ठीक है। हाँ, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 8 की। कहता है is it true Gauss's law that the total number of line of forces crossing any closed surface outward direction is proportional to the electric total charge enclosed within the surface। अभी पढ़ा हमने कि electric field line inside a closed charge surface sphere is equal to 1 over epsilon naught times total charge enclosed in it। तो बिल्कुल ठीक कह रहा है, तो आप कहेंगे यस it is right. आप साथ इसके मैथमेटिकल भी बता देंगे डेफिनेशन के साथ, ठीक है। हाँ, तो ये था क्वेश्चन 8 जिसमें आपने बताना yes this is true statement, ठीक है, साथ मैथमेटिकल ये लिख देना। चले बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 9 की, जिसमें हमारे पास गिवन है जी, कहता है do electron tend to go to region of high potential और लो पोटेंशियल। अब आप मुझे बताएं इलेक्ट्रॉन पे कौन सा चार्ज होता है बेटे, नेगेटिव चार्ज होता है, ठीक है। अब नेगेटिव चार्ज की अट्रैक्शन किस तरफ होगी, पॉजिटिव प्लेट की तरफ, पॉजिटिव चार्ज की तरफ, ठीक है, हाँ, हाई पोटेंशियल की तरफ, ठीक है। और लो से क्या होगी, रिपल्शन होगी, तो इलेक्ट्रॉन किस तरफ मूव करेगा, लो से हाई की तरफ, ठीक है। आप बना के ड्रॉ करके बता सकते हैं कि ये हमारा हाई पोटेंशियल है जिसको आप पॉजिटिव बोलोगे, ये हमारा लो पोटेंशियल है जिसको आप नेगेटिव बोलोगे। अब ये सेंटर में एक इलेक्ट्रॉन है, अब ये इलेक्ट्रॉन किस तरफ मूव करेगा जी, हाई से लो की तरफ, सॉरी लो से हाई की तरफ, ठीक है बेटे। ये था हमारे चैप्टर नंबर 12 के एक्सरसाइज के शॉर्ट क्वेश्चन। तो बेटा जी जैसा अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, अगर आप उम्मीद है समझ आई होगी, सबसे पहली बात ज़्यादा इंपॉर्टेंट है समझ आना, ठीक। अगर आपको समझ आई है तो बहुत अच्छी बात है, मेरी वीडियो पूरी होगी, ठीक है, मेहनत मेरी ज़ाया नहीं गई। तो बेटे बात सिंपल सी, अगर वीडियो अच्छी लगे तो आगे दोस्तों से भी शेयर कर दे ताकि उनका भी फ़ायदा हो जाए, ठीक है। हाँ, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, सी you then, अल्लाह हाफिज़।